क्वाइस मैं बिग बॉस एक्स्ट्रीन से जुड़ी होई लेटस खबर लेकर आपके सामने पेशुनी हूँ बिग बॉस की गर में दिखाया जा रहा है कि जब MC स्टैंड वीकेंड के बार पर अपनी बात रखना ही चाहते होते हैं लेकिन तब ही जो साजित खाना एंड अर्चना उन्हें साइलेंट करने के मूड में होते हैं लेकिन जो प्रयांका चौदरी है वो MC स्टैंड का साथ देते हैं और कहते हैं कि नहीं इसे अपनी बात रखने का मौका मिलना चाहिए और सभी घरवाले प्रयांका चौदरी की बात मन के MC स्टैंड को स्पोर्ट करते हैं जिसे देखर जो साजित खाना है वो काफी जगा गुसी में आ जाती हैं और जो MC स्टैंड वो अर्चना को टार्गेट करते हैं और उनके उपर आपका घड़ा पानी का डोलती हैं जिसके कारण जो अर्चना वो प्रयांका चौदरी पर इलजाम लगा रही है और बाकी घरवालों पर कह रही है कि मैं भी किसी की बेटी हूँ, किसी की वाइप बने वाली हूँ आप लोग मुझे ऐसी ऐसी बाते कहते हैं तब ही प्रयांका चौदरी कहते है कि बेन तु बता दे एक बार कि क्या बात मैंने तुम्हें गलस कही है आज तक मैंने कभी भी तुमको काली गलोज, कुछ भी ऐसी बद्वाई नहीं दी जैसी तू देती है जिससे उनकर जो MC स्टैन है वो भी काफी जदा गुस्से में होती है और वो अर्चना पर बहुत बड़े बड़े इलजाम लगाते हैं करते हैं कि आज तक घर में कोई भी एक बंदा ऐसा भी नहीं है जिस लड़की ने रूलाया नहीं है हर घर वाले को लड़की ने रूलाया है अज़ एक जो पर्सनल एशू है उनको उठाएया है पर्सनल काम को लेकर बाते बनाइे है जिसे सुनकर जो प्रयांका चौदरी है वो फुल एमसी स्टेंड का साथ देती हुए नजर आ रही है क्या आपको भी लगता है कि जो अर्चना बेजे हमेशा ही हर गरवाले के परसनल अटेक करती है हर गरवालों की परसनल बातों को उठाती है उनके एक काम को लेकर बहुत बाते करती है आपका क्या रियक्षिन है प्लीज हमसे शियर जरूर किसी है और उनसे जुड़ी है अपडेट के लिए चैम को सिस्क्राइब एंड वीडियो को लाइक नहीं के तो प्लीज जल्दी से जल्दी करेजिए धन्याबद